नमस्त दोस्तों मार्बल फ्लोरिंग जी दिन नश्रवा में आपका स्वागत है आज जैसे के आप यह पत्थर देख रहे हैं यह सारा जो भी रेट पत्थर देख रहे हैं इसका नाम क्या है इसका नाम है चेरी गोल्ड और तिकनेस इसकी 20 mm है यह यह देखिया आप यह पुल तिकनेस है 20 mm की यह सारे 20 mm है और इसकी इकलोती जो माई से वह उदवपूर में है अब हम इसकी प्राइस की बात करते हैं आपको मैं बहुत सारे ऐसे मार्बल बता दूंगा आपको रेट में पोसरी वरेटी आती है सर इसकी प्राइस की आउल सौल में इसका जो 20 18 mm का है उसका 150 रुपीज पर स्पार फिट है 20 mm का 180 रुपीज पर स्पार फिट है क्स्टरमर आपसे कौंटे करता है तो आपको मिनिमम कौंटोटी कितना देने हैं होगा है क्वांटिटी 4500 इसकार फिट दे देंगे हैं किसी को 2000 चाहिए तो वह भी दे सकते हैं कोई शुने टांस्पोरिशन का क्या करेंगे शारा होगा उसके साथ इसको बिजाने की पुरी कि एक डियान मिल जाएगी इसमें और एक पुर्ड डियान मिल जाएगी एक यह बहुत सरी डियान है इसमें चेरी ग्रीन एर रेड में यह देखिए पूरा यह इनका माइस भी है उद्वपुर में अगर आप ब्लोग लेना चाहिए तो भी ब्लोग भी परचेज कर सकते हैं आपको चार-पांथ दिन में इनके माइस पे जाके पूरा ब्लोग रिदना चाहिए तो सर यह ब्लोग की क्या रेट रहेगी लगगी आठ हजार रुपर पर टन आठ हजार रुपे पर टन साइज फुल साइज बड़ी साइज बड़ी साइज जम्मो साइज देखिए एक औ इसका नाम भी मेरिन ब्लेक है यह इसकी उद्यपूर में ही माइन्स है और यह भी 1.5 रुपे में आपको मिल जाएगा अगर थिकनेस कम है तो 1.5 रुपे में अगर 20 mm का तो रेट थोड़ी 19-20 रुप निचे होगी और एक यह है बहुत सार कलर बतूंग आपको रेट में आ बोटो चाहिए रेट में रुपे में रुपे में रुपीज पर फिट चलिए पांच लोड और दिखा तो मैं आपको एक प्टन यह है एक प्टन यह है ठिकनेस 20 mm पका ठिकनेस है एक प्टन यह मिल जाएगा आपको यह भी 160 है अगर 20 mm में तो 180 है बहुत सार पेटन मिल जाएगे अगर आपको जब भी जरूत हो तो आप कमेंट कर देना मैं इनको यह नंबर आपको दे दूंगा और इसकी सीडी केसी लगती है वह भी बता दूंगा आपको अगर आप यह मेट्रेल को सीडी में यूज़ करते हैं इस्टेर केस में तो क्या लूक रहेगा यह लूक आएगा अगर आप पिलर में भी यूज़ करते हैं इसको इस तरह से यह बिलर बनेगा यह तो पूरा पीस में से कटिंग करके बनाए हुआ है आपको तो चार चार इंच की यह साइज काट गई काम में लेना पड़ेगा यह देखिए जिसलिए यह पूरा राउंड में फेटिंग के हुआ है और कुछ एक तोड़ा सीडी बताता हूं उगर एक मंद्री देखिए यह सेंपल रखर का है और इसका टेबल टोब बताता हूं यह सब कलर अवेलेबल है यह फाइनली लूप के देखिए आप टाइस काट गए अगर इसी मेट्रेल में आप फाउंटेर मनाते तो क्या डिजाइन रहती है देखिए यह जो ओल देख रहे हैं अब उसमें से पानी चला जाएगा और एक टेबल टोब बनाते हैं देखिए यह यह रहेगा टेबल टोब तो तन्यवाद दोस्तों अगर कि आपको किसी भी जरूरत रहे मेट्रियल की तो आप कमेंट कर दें मैं आपको इनके नमबर दे दूंगा अगर वीडियो अच्छा लागए हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें अगर वीडियो अगर देखिए लागए हो तो लागए हो तो लागए हो अगर प्रोड़ प्रोड़ देखिए